नमस्कार दोस्तों, nato नेशंस को पता है दैट रशिया एक एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी फॉलो करता है और रशिया की फॉरेन पॉलिसी टोटली एक्सपेंशन पर डिपेंड करती है और आज से नहीं, ये रशियन एम्पायर के टाइम से डिपेंड करती है। तो इसीलिए वो बहुत पैरानॉइड रहते हैं रशिया की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी से। और इन nato नेशंस को एग्जैक्टली यही लगता है कि अगर रशिया ने इन nato नेशंस के ऊपर हमला किया तो what are their chances to survive, because जो हाल इन्होंने देखा यूक्रेन का हुआ और इनको लगता है कि पूरी तरीके से यूक्रेन पर हमला इसीलिए हुआ बिकॉज 2008 में इनिशियली यूक्रेन ने nato की मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर दिया था। हालांकि रशिया ने मना किया था, लेकिन फिर भी nato ने, आ, फिर भी यूक्रेन ने अप्लाई कर दिया था। उसके बाद यूक्रेन को हमेशा से रशिया ने टारगेट करना स्टार्ट किया और एकदम से अब 2022 में फुल फ्लेजेड वॉर घोषित कर दिया यूक्रेन के ऊपर। तो इसीलिए इन nato नेशंस को ऐसा डर है कि because they are a part of NATO और इनकी जो बाउंड्रीज हैं, इनके जो बॉर्डर्स हैं वो रशिया के साथ साझा होते हैं, तो रशिया कभी भी अटैक कर सकता है इन नेशंस के ऊपर। तो इन्होंने मिल करके एक बहुत एम्बिशियस प्रोजेक्ट बनाया है जिसको ये Drone Wall कह रहे हैं। बेसिकली ये क्या करेंगे ये सारे nato नेशंस, इसमें छह nato नेशंस हैं, Lithuania, Latvia, Estonia, Poland, Finland and Norway. इन छह नेशन ने डिसाइड किया है कि हम एक काम करेंगे, हम एक Drone Wall बनाएंगे थ्रू आउट दी टेरिटरी। अब ये Drone Wall क्या होगा, बेसिकली दिखेगा कैसा, अब ये कुछ ऐसा दिखेगा। नाउ यू कैन अंडरस्टैंड कि पूरे वेस्टर्न यूरोप का आप आधा बॉर्डर मान लो, क्योंकि ये छह कंट्रीज को अगर आप देखोगे, अभी मैं मैप पे आपको दिखाऊंगा, ये छह कंट्रीज ऑलमोस्ट यूरोप का आधा बॉर्डर बना देती हैं और उस आधे बॉर्डर को ये ड्रोन्स कवर करेंगे और अपनी सर्वेलेंस के थ्रू पूरे बॉर्डर के ऊपर नजर रखेंगे कि कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटी ना हो। अब आप देख रहे हो कि इन ड्रोन्स को इक्वल डिस्टेंसेस पर एक से दूसरे को इक्वल डिस्टेंसेस पर रखा जाएगा और इसके इनके बीच में काफ़ी तगड़ा इंटीग्रेशन होगा, जिससे कि कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटी अगर होती है थ्रू आउट द बॉर्डर तो उसको ये डिटेक्ट करके तुरंत उस पर एक्ट कर पाएंगे। अब अगर इस Drone Wall को अटैक किया जाता है विद यूजिंग ड्रोन्स, तो उसके लिए भी इन्होंने इंतजाम कर रखा है। इन्होंने डिसाइड किया है कि हम क्या करेंगे, हम एंटी ड्रोन सिस्टम्स का यूज करेंगे थ्रू आउट द बॉर्डर। और ये छह कंट्री बेसिकली एक दूसरे के साथ मिल करके अपने डिफेंस अग्रीमेंट्स को करके एक पूरा वॉल बनाएंगी अराउंड रशिया। अगर आप मैप से देखोगे तो ये Drone Wall बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है, वो ऐसा दिखाई देगा। मतलब अगर मैं मार्कर से आपको मार्क करके दिखाता हूँ, ये poland है और फिर ये लिथुआनिया आ गया, लाटविया आया, estonia आया, उसके बाद finlad, एंड ये जो बड़ा सा बॉर्डर है ये norway का है पूरा। और ये पूरा ऐसा पूरा वेस्टर्न यूरोप आप समझ लो कवर करके ऐसा कुछ Drone Wall आपको दिखाई देगा। और ये सिर्फ और सिर्फ रशिया से बचने की एक तरकीब है। अब इन nato नेशंस को एक्चुअली ऐसा लगता है कि रशिया की जो एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी है उसके तहत रशिया इनके जो बॉर्डर्स है उनको 5 से 10 साल में टेस्ट जरूर करेगा और इसीलिए इन्होंने ये Drone Wall बनाया हुआ है। अब बेसिकली Drone Wall करेगा क्या, इस Drone Wall का काम क्या है? बेसिकली इसको बनाया गया एक डिटरेंस के तौर पर। डिटरेंस कैसे? बिकॉज इन nato नेशंस को, जैसा कि मैंने आपको कहा, इनको लगता है कि अगले 5 से 10 साल में जैसे यूक्रेन को टेस्ट किया रशिया ने, वैसे ही इनकी बाउंड्रीज को भी टेस्ट कर सकता है कभी भी। तो इन nato नेशंस को अगर आप देखोगे ना, आप इनमें से जितनी भी कंट्री देख लो, अगर एक poland को हटा दो और बाकी मिलिट्री पावर में देखो तो they these countries don't exist anywhere around Russia.
तो उस चीज़ से इनको काफ़ी डर है। और जब तक nato कंट्रीज आएंगी इनको सपोर्ट करने, बाकी की यूएस, फ्रांस, ये सब जब तक आएंगी तब तक तो रशिया इनको ख़त्म कर चुका होगा। बिकॉज जो यूक्रेन के साथ हुआ तो इनको ये समझ में आ गया है कि जिस तरीके से यूक्रेन बर्बाद हो गया है, जब तक बाकी के नेशंस आएंगे तब तक तो हमें भी खा जाएगा रशिया। इस डर से इन्होंने ये nato वॉल बनाने का प्लान किया है, बिकॉज ये nato वॉल एक डिटरेंस का काम करेगी ताकि ये रशिया के एक्सपेंशन से बच पाएँ। और इन्होंने इस चीज़ को ना, इस प्रोजेक्ट को लीक भी कर दिया, मतलब जानबूझ के आउट ऑफ मीडिया भी ला दिया है कि हम ये Drone Wall बनाने जा रहे हैं ताकि रशिया के लिए एक डिटरेंस का काम करे। दूसरी चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि थ्रू द रशिया बॉर्डर, अगर आप देखोगे रशिया का जो बॉर्डर लगता है यहाँ पर, थ्रू दिस बॉर्डर बहुत बड़ी मात्रा में जो है आर्म्स की स्मगलिंग होती है, आर्म्स के अलावा ड्रग्स की स्मगलिंग होती है। तो इसको भी नज़र में रखने के लिए, क्योंकि ये चीज़ें भी रशिया को एक तरीके से, इन नेशंस को ऐसा लगता है कि ये चीज़ें भी रशिया को एक तरीके से सपोर्ट देती हैं, पावर देती हैं और ज़्यादा। तो इसीलिए जो रशियन वॉर लॉर्ड्स हैं, जो अलग-अलग उन्होंने, आपको पता है कि यूक्रेन की कई सारी टेरिटरी में रशिया ने अपने कुछ-कुछ ग्रुप्स को खड़ा किया हुआ है, तो उन ग्रुप्स को एक्चुअल में जो पूरा ऑयल मिलता है, जो पूरा सपोर्ट मिलता है, वो इस आर्म्स की स्मगलिंग, इस ड्रग्स की स्मगलिंग के थ्रू मिलता है। तो अगर ये Drone Wall बन जाता है तो ये Drone Wall उस स्मगलिंग के ऊपर भी चेक रखने के लिए काम आएगा। अब देखो, ये चीज़ ना कहीं से बोरो की गई है। एक्चुअल में ये Drone Wall तो नहीं बनाया था, यूएस ने पहली बार इस ड्रोन्स को यूज़ किया था अपने बॉर्डर्स की सिक्योरिटी को इन्हांस करने के लिए। अब यूएस का जो बॉर्डर लगता था मैक्सिको से, वहाँ से स्मगलिंग की बहुत सारी रिपोर्ट्स आती थी, इलीगल ह्यूमन ट्रैफिकिंग की बहुत रिपोर्ट आती थी, इलीगल बॉर्डर क्रॉस करने की काफ़ी रिपोर्ट्स आती थी। तो उसको मैनेज करने के लिए यूएस ने एक पूरी ऑर्गेनाइजेशन बनाई और उस ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू उन्होंने कई सारे ड्रोन सर्वेलेंस शुरू किया अपने बॉर्डर के थ्रू। हालांकि पता है वो ड्रोन सर्वेलेंस जो है वो फेल हो गया था, बिकॉज क्या हुआ था कि अंडर ग्राउंड जो है टनल्स बनाने की खबर आने लगी थी कि ये लोग अंडरग्राउंड टनल्स बना करके उसमें से ये सारी चीज़ें करते हैं, उसमें से ये स्मगलिंग को कर रहे हैं। तो फिर सर्वेलेंस का कोई फ़ायदा नहीं हुआ उनको, ड्रोन सर्वेलेंस का, तो वो यूएस के केस में वो फेल हुआ था। लेट्स सी, nato का ये इतना एम्बिशियस प्रोजेक्ट है, ये कितना, बट इस प्रोजेक्ट में ऑब्वियसली चैलेंजेस बहुत सारे होंगे। चैलेंजेस क्या होंगे? तो सबसे बड़ा चैलेंज इस पूरे प्रोजेक्ट का जो मुझे लगता है, जो एक्सपर्ट्स को लगता है, वो चैलेंज क्या है, वो है टेक्नोलॉजिकल इंटीग्रेशन का चैलेंज। अब देखो ये ड्रोन्स है ना, ऑल दो सारे एक्सपर्ट्स का यही कहना है कि ये मशीन्स हैं, तो 24 आवर्स सर्वेलेंस देना, उनको ना एक बीच में रिन्यू पीरियड देना होगा कि एक ड्रोन को दूसरा ड्रोन रिन्यू कर रहा है, मतलब एक ड्रोन जो बहुत टाइम से वहाँ पर लगा हुआ है बॉर्डर पर, वो वापस आ रहा है, दूसरा ड्रोन उसकी जगह पे जा रहा है। तो ये जो रिन्यू पीरियड होगा, ट्रांजिशन पीरियड होगा, इसमें इंटीग्रेशन होना बहुत ज़रूरी है। आपस में भी ड्रोन्स क्योंकि इक्वल डिस्टेंसेस पर रहेंगे। अब ऑब्वियसली बात है, we are talking about thousand and thousands of kilometres in Europe, western Europe, तो इसमें एक दूसरे से इक्वल डिस्टेंसेस पर रहेंगे, तो वहाँ पर भी इनके बीच में, इन ड्रोन्स के बीच में इंटीग्रेशन होना चाहिए कहीं, क्योंकि अगर एक ड्रोन डाउन होता है तो अगर वो ड्रोन डाउन होता है तो जल्दी से वहाँ पर रिकवर के लिए टीम पहुँच जाए या ड्रोन बाकी के पहुँच जाए, बिकॉज अदरवाइज एक मोल बन जाएगा, फिर इस वॉल का पूरा फायदा ही नहीं, बिकॉज वहाँ से वो वॉल पूरी तरीके से ब्रीच हो जाएगा। तो ये टेक्नोलॉजिकल इंटीग्रेशन का जो प्रोसेस है, इसको, इस पर काम करने के लिए, इस Drone Wall को सक्सेसफुल होने के लिए ये जर-, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और लेट्स सी कि इसको कैसे अचीव करती है nato, इन, ये छः nato कंट्रीज। दूसरा प्रॉब्लम है कि ये फाइनेंशियल कॉन्स्ट्रेंट्स काफ़ी होंगे। अब देखो इस पूरे प्रोजेक्ट में आप देखिए छः कंट्रीज हैं, उन छः कंट्रीज़ के छः डिफेंस डिपार्टमेंट्स होंगे पूरे अलग-अलग, और सबके प्लान्स अलग-अलग होंगे। तो एक टेबल पर बैठ करके एक डिसीजन को लेना बहुत मुश्किल होगा। तो ये पूरा प्लान बनने में ही आई थिंक बहुत फाइनेंशियल कॉन्स्ट्रेंट्स आएंगे, बिकॉज हर कंट्री के अपने अपने फाइनेंशियल इशूज़ हैं, हर कंट्री की अपनी एक स्ट्रैटेजी होती है डिफेंस की। तो छः कंट्रीज एक साथ डिफेंस स्ट्रैटेजी बना करके एक प्लान को एक्शन में ला सके वो बहुत मुश्किल होगा। अब जैसे मैंने आपको बताया यूएस सर्वेलेंस के बारे में, उन्होंने पूरी ऑर्गेनाइजेशन बनाई, उसके थ्रू वो सर्वेलेंस करते थे। अब आप सोचो ये छह नेशंस हैं, thousands and thousands of kilometres of boundary है, उसको पूरे 24 घंटे रोज सर्वेलेंस करना है, तो मतलब एक पूरा ऑर्गेनाइजेशन तो इनको बनाना ही पड़ेगा जो दिन भर यही काम कर रहा होगा सर्वेलेंस का, और जो फुटेजेस आ रही होंगी उसको छांट रहा होगा, जहाँ पे सस्पिशियस एक्टिविटीज़ दिख रही होंगी उस पर एक्शन लेना, आ, सेंट्रल टीम को, आ, अनाउंस करना, ये सारी चीज़ें वो ऑर्गेनाइजेशन करेगी। तो लेट्स सी कि कैसे ये पूरी चीज़ को मैनेज कर पाते, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियल कॉन्स्ट्रेंट भी हैं इन सारी कंट्रीज़ के बीच में, तो उसको भी देखना पड़ेगा कि ये कितना ज़्यादा सक्सेसफुल होगा। तो इन दो मेजर चैलेंजेस हैं ये दो इस Drone Wall के लिए, तो इन दो चैलेंजेस को ओवरकम कर पाएंगे। उसके बाद भी बहुत सारे चैलेंजेस आएंगे, उसके बाद भी, अ, ह्यूमन चैलेंजेस आएगा, बहुत सारे इसको प्रोसेसिंग चैलेंजेस आएंगे, बिकॉज छः कंट्रीज़ हैं, टाइम लगेगा, और फिर टाइम लगने के बाद फिर आपको मैनेज करना है, एक पूरा ऑर्गेनाइजेशन बनाना है, पैनल बैठाना है, वो सारी चीज़ें जो है आपको करनी पड़ेंगी, तो उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा वक्त लगेगा आपको। तो उन सारी चीज़ों को अगर ये ओवरकम कर जाते हैं तो ये Drone Wall सक्सेसफुल हो पाएगा। अब अभी तक किसी भी कंट्री ने इस Drone Wall को नहीं बनाया था, सब सर्वेलेंस के लिए यूज़ करते थे, बट कुछ पैचेस में या कुछ पार्ट में जो बहुत डिस्टर्ब रहता है वहाँ पर ड्रोन को सर्वेलेंस के लिए ज़रूर यूज़ किया जाता है, बट एक पूरा कंप्लीट अलोंग द बॉर्डर एक वॉल बनाना ये अभी तक किसी ने नहीं किया है। तो ये अपने आप में nato का एक नया डिस्कवरी है। लेट्स सी ये कितना ज़्यादा वर्क करता है against Russia. Now I hope आपको ये पूरा आर्टिकल समझ में आ गया होगा। वीडियो को एंड करने से पहले एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है unacademy टीम की तरफ से, दैट unacademy टीम ने UPSC CSE 2023 में 300 से भी ज़्यादा सिलेक्शंस दिए, जिसमें जो ऑल इंडिया रैंक 1 थे आदित्य श्रीवास्तव सर, वो भी हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के लर्नर थे। तो ये जो हमारी सक्सेस है ना unacademy टीम की, इसको हम अपने World Affairs की ऑडियंस के साथ मिल करके सेलिब्रेट करना चाहते हैं, और इसीलिए हमने अभी तक का UPSC CSE के प्रिपरेशन में बिगेस्ट एवर प्राइस ड्रॉप किया है। और प्राइस जिसमें UPSC CSE के प्रिपरेशन में आपके 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख रुपए लग जाते थे, उसके प्राइस को ड्रॉप करके हमने ओनली 29,999 कर दिया है। तो इस अफोर्डेबल प्राइस में आपको बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन मिलेगी with best quality educators like Mrunal sir, Sudarshan sir, Prateek sir and many more. तो आप इस बैच को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन करिए। 15 मंथ का ये कोर्स होगा। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, उस पर जाकर के आपको क्लिक करना है, जहां पर यूज़ कोड का ऑप्शन आएगा, वहां पर सिंपली आपको A P Y T 10 टाइप कर देना है, तो आपको ये डिस्काउंटेड प्राइस शो होने लगेगा। आई होप आपको ये पूरा आर्टिकल Drone Wall का, nato की स्ट्रैटेजी समझ में आ गई होगी। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.